जै माता की दोस्तों स्वागत है आपका हमारे ने व्लोग में और मैं हूँ अभी अपनी लकड़ी वाली दुकान पर अभी आपको दिखाता हूँ जो कायल के पल्ले हमने तियार करवाये थे ना कायल वूड की वो क्या से दिखाई दे रहे हैं अभी उनके उपर एगमार वग जो फिटिंग करने योगी है और यह है बड़ी खिड़की के दरवाजे अभी बड़ी खिड़की वाड़ों पर भी अभी रेगमार लगाएंगे फर यह भी उजनी जो पराने छोटे पल्ले दिखाए थे मैंने अभी उनकी तरह चमकने लगेंगे और जब पलिश होगी तो और ज्यादा खेलेंगे फिर यह काम है हमारा शायद अभी इसमें तीन या चार दिन और लगेंगे क्योंकि बड़े पल्लों का अभी तक कोई साइज नहीं है को डिजाइन फाइनल नहीं हुआ है तो अभी तीन चार दिन और लगेंगे हो सकता उसे ज्यादा टाइम भी सुनी पत का सुनी पत का ओडर है तो अभी एक ड्राइंग त्यार करनी अभी त्यार कर लेते हैं फिर वही प्रोसीजर है हमारा कस्टमर को वेज़ेंगे और फाइनल करवाएंगे ताकि कोई कमी न रह जाए बाद में नहीं तो सही बता हूँ अगर बाद में कोई दरवाज जो ठीक करने रह जाते हैं तो बहुत समश्य होती है उसमें और नहीं प्रोपर तरीके से फिटिंग होती है उसकी दुबारा खोलने के बाद और जो एक वर नई चीज बन जाए न वह दी बैस्त है इसलिए साइज बेसक चार बार चेक करो यह पांच यह दस बार चेक करो को कोई समस्या नहीं लेकिन बनने के बाद नहीं खुलना चाहिए कुछ भी हमारे यहां पर ग्यारा तारीक को नेट बंद हुआ था ग्यारा फरवरी को और आज ग्यारा बारा दिन हो चुके उसको बंद होएगो और ऐसा काम हो चुका अगर कहीं बाहर जाए ना वाई-फाई को चोड़ गए तो बिलकुल भी हर बारा दित क्या कि मूबाइल निकालना फिर कुछ ने कुछ यूटूब के ओपर चेक करना या और कुछ देखना तो लेकिन अब काम ऐसा हो चुका है कल में गया होता ही सार जिंदल हो स्पिटल में वहां पर बार बार में मोबाइल निकाल सब्सक्राइब कुछ न कुछी चेक करें चल कुछ रहा है नी उस में चलेगा एकने ठाई नी और कुछ भी चेक नहीं कर एकर हां सकते हो उतना बढ़िया है, अब जितना रखो, कैश रखो अपने पास, नहीं तो क्या है कि पहले तो क्या होता है, तो कैश कम है ना, तो कैश कम लेके चले गए, और वाक्या अपना Google पे यूज करते रहे, या भी मैप यूज कर ली, मैं तो जाद अदर भी मी यूज करता हूँ, तो भी मैप यूज कर ली, उससे पेमिट करते रहो, लेकिन आप सभी कैश लेके चलना पड़ा, और अभी तक कुछ नहीं पता है, कि नेट कब तक चलेगा, क्या कुछ होगा, पहले एक दो दिन के करके किया था बंद, अब उससे आगे से आगे, आगे से आगे, उसको बढ़ा की स्पीड दिखा रहा है, अभी भी उसने अट वाले का फोन किया था, मैं यार कम से कंद इसको ठीक चला हूँ, तो देखते हैं, अभी उसने बोला, जागे कंपनी में मेल डाल रखी है, फिर ठीक होगा, यह ऐसे मतरब घिषड-घिषड के चलने वाड़ा काम हो चुका इ आगे देखिए, यह 8 वाई, 7 की विंडो है, 4 की जासे यहां पे निचे वनेगी डाई फुट का उपर हो सुनतान है, अगर जब पहले यह विंडो बनती थी ना, यह वाड़ा भी उपन होता था, उपर वाले भी यह वाले भी सभी वेंटिलेटर उपन, इतने दर्वाजय लगते थे इन में लेकिन आप देख चुकिए ये भी फिक्स ये वाड़ा भी फिक्स है ये भी फिक्स बनेगा ये भी फिक्स सिर्फ ये उपन बनेगा ये वी क्यों कुल रेसी के कारण और ये उपन और सिर्फ ये उपन है इतनी बड़ी विंडो में सारी खड़कियां लगत लगते थे लेकिन अब आर्किटेक्ट ने ऐसा सिस्टम बदल दिया है कि नहीं सब फिक्स कर दो ओपनेबल एक या दो चाहिए बस इसे जादा कुछ नहीं रखेंगा उपनेबल अल्लो है वाड़ी कौन पर शुरू अभी जो चोक्त आएगी हमारे पास इनके वेंटिलेटर चोटे गरने आए तो अभी हमें इनको फिटाए और शॉट ब करवाकरा है और साथ के तैने तै और त्यार हो यह वाले इनकी साथ लोड़ काजेंगे इनको और अभी में के अभी सबसे पहले निकाले जाएंगी गरीनिकालकर वेंगा दो निकालकर निके जो प्राइए जो कि यह सारी ग्रील खूट चुकी है और अब इसके हला गलब सरी अगर के जो इसका साइज बनाना है वो साइज बन जेगा है अब यहां सोई इसको काट लेंगे ताकि जीतनी छोटते करने है फिर उतनी छोटते करेंगे इसके यह देखिए उत्परवाली बाज्यू है जो पूरी निकल चुकी है अधी इन में जीतनी कटिंग करनी है ना इनको छोटता करेंगे और छोटता करके फिर दुबारे इसको लगा देंगे यह देखिए अब इस तरह से यहां पर इनको यह तुकुड़े काटने शेक्षे इंसी छोटते करने है तो छाए इंसी का तुकड़ा उतार लेंगे इसका जो जी यह सारी कटिंग हो चुकी है अब इसको वेल्डिंग के साथ थोड़ो सा अठा के अब जी तना भी हटाना हमें वह अठाएंगे और फिर यह दुबारा यह जो उप्र वाड़ा मुलियन है यह लगा देंगे इसके उपर अब यह अर्थ की सब्सक्राइब अब ठेक हो चुका है अब यह देखिए अभी इसको वेल्डिंग के साथ काटना पड़ेगा थोड़ो सा अ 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 लीए — हूं रिए स्था को लीए पुआ है मूद घजी जए हो नयाए प्यज़ रिए अट्ब थिए प।्बwachराद uważु जगा हो लीए लीए यह让 हु़ अब इस वाले को वी जहां पर ब्लेडिन लगा था न तो वहां पर वेल्डिंग के साथ आठाना पड़ेगा ये तो वेल्डिंग जोड़ने जोड़ने के लिए नहीं काटने के भी काम आती है तो कटिंग सारी कंप्लीट हो चुकी है अब अब उपर का मुलियन और लगाएंगे इसका ये इस तरह से तो जोड़ने के बाद चोखट हो जाएगी है खिड़की है जो ये कुछ आसी हो जाएगी जो परवाड़ा मुलियन है जूड़ चुका है और ग्रिल के है वो भी सेट हो चुकी है अब ही दूसरी खिड़की का और काम चालू है तेखिए और इस वोलोग को करते हम यहीं पे सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए जय हिंद जय भारत जय माता की